नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसी homeopathic दवाएं जो आपके sorethroat के लिए बहुत ही अधिक उपयोगी होती हैं। Sorethroat मतलब होता है जब आपको बार-बार गले में दर्द होना, बार-बार गले में इरिटेशन होना, बार-बार गले में खराश जैसी कंडीशन बनना, जैसे हम खराश बोल सकते हैं, जिसको इरिटेशन हम बोलते हैं, खराश <clears throat> ऐसे जो आदमी लोग करते हैं, या किसी को बार-बार होना, या किसी को लगातार sorethroat बना होता है, ठीक है। ये एक्यूट भी हो सकता है, मतलब अचानक से किसी इन्फेक्शन कारण भी हो सकता है, और कई बार किसी लोगों को बहुत लंबे समय से भी बना रहता है, ठीक है। तो इस कंडीशन के लिए आपको कौन सी homeopathic दवा लेनी चाहिए, ठीक है। तो sorethroat के लिए जो भी दवा मैं आपको बताऊंगा वो आपके एजुकेशनल पर्पज़ से है, ठीक है। दवा लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए, ठीक है। ये वीडियो का डिस्क्लेमर है। एंड जो दवा बताऊंगा जब भी आप लें उसको जर्मन homeopathy में लें तो अच्छा फ़ायदा होता है, ठीक है। तो पहला जो है sorethroat, मतलब गले में दर्द। जब भी मैं sorethroat बोलूँगा इसका मतलब है गले में दर्द, गले में इरिटेशन, गले में खर जो आपकी है खराश बनी होना वाली बात करूँगा। तो sorethroat है जो ठंडी हवा, थोड़ी सी ठंडी हवा लगी, गाड़ी में चले ठंडी हवा लग गई, ठीक है, एसी के संपर्क में आ गए ठंडी हवा लग गई, गाड़ी में आप बैठे एसी आपके एकदम आपके आ, लग गया आपको, तो आपको गले में खराश बनने लगी, इरिटेशन होने लगा। एकोनाइट, जब भी ठंडे के संपर्क में जाने के बाद गए और उसके बाद आपको तुरंत गले में खराश, गले में दर्द या sorethroat मिलता है तो एकोनाइट से अच्छी कोई दवा नहीं है। इसको उपयोग करेंगे आप, बिल्कुल आपको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। बड़ी बड़ी दवाओं लेने से अच्छा है कि छोटी सी आप दवा लेंगे, सिर्फ फ़ायदा आपको हो जाएगा। आगे बात करते हैं, हाँ, वही sorethroat आपको मिलता है, और जब sorethroat होता है तो गले में सूखापन, ड्राइनेस, गले में सूखापन होता है, गले में जलन होती है, इतना सूखापन होता है कि उसको बहुत अधिक प्यास लगती है, हर थोड़ी थोड़ी टाइम में वो पानी पीता है, थोड़ा पानी पिएगा फिर थोड़े बाद पानी पिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी, दो दो घुट लेके पानी पीता रहेगा। तो गले में खराश है, दर्द है, इरिटेशन है, और साथ में उसको सूखापन मिलता है, और साथ में बहुत अधिक पानी पीने का मन कर रहा है। आर्सेनिक एल्ब बहुत ही इफेक्टिव दवा है, बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद दवा है। आगे बात करते हैं sorethroat, वही गले में दर्द, इरिटेशन, खराश, और साथ में एक्सेसिव सलाइवा। ऊपर वाले में देखा बहुत अधिक सूखापन था तो आर्सेनिक एल्ब है, बहुत अधिक सलाइवा, बहुत अधिक आपका लार बनता है, बहुत अधिक लार फॉर्मेशन होता है, मुंह में लार भरा होता है, बार बार हमें थूकना पड़ता है।
मक्सॉल। मक्सॉल बहुत ही बहुत ही इफेक्टिव दवा है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आपको वही गले में खराश है, sorethroat है और साथ में लग रहा है कि गले में जो खराश में साथ में आपको मवाद निकल रहा है, पस निकल रहा है पीले पीले रंग का, ऐसी कोई कंडीशन आपको लगती है तब भी मर्कसॉल नाम की दवा बहुत ही बहुत ही इफेक्टिव होती है इस प्रकार की क्लिनिकल कंडीशन के लिए। आगे बात करते हैं, sorethroat है, ठीक है, और जब भी हम खाना खाते हैं तो गले में दर्द होता है। जब भी हम कुछ अंदर लेते हैं, ठीक है, पानी को छोड़ के जितनी चीज़ आप खा रहे हैं, लिक्विड को छोड़ के जो भी आप खाते हैं, गले में दर्द होता है, ठीक है। sorethroat है जिसमें आपको गले में दर्द होता है, खासकर खाना खाने में, कुछ भी चीज़ अंदर निकलने में बराइटा कार्ब हम बोल दवा दे सकते हैं, ले सकते हैं। कई बार देखा गया है जब sorethroat होता है तो उसमें कई बार टॉन्सिल भी आपको मिल सकता है, टॉन्सिल इनलार्ज भी आपको मिल सकते हैं, तब भी बैराइटा कार्ब बहुत ही इफेक्टिवली काम करती है, बहुत फ़ायदेमंद काम करती है। आगे बात करते हैं, sorethroat है, वही दर्द है, इरिटेशन है, खराश है, बर्निंग आपको मिलती है। आप जब गले को चेक करते हैं तो बिल्कुल लाल दिखता है, ऐसा लगता है कि वहाँ स्वेलिंग आ गई है, तो बेलाडोना नाम की दवा है, बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। बेलाडोना नाम की दवा है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। जलन है, रेडनेस है और बहुत अधिक स्वेलिंग आपको मिलती है तो वहाँ पर देखने पर, चेक करने पर तो बेलाडोना नाम की दवा बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। आगे बात करते हैं, sorethroat है, गले में खराश है, गले में दर्द है, मवाद निकल रहा है, पस निकल रहा है और वो पस जो है आपको बता दूं, खासकर ठंडे के संपर्क में जाने से बढ़ जाता है या ठंडे के संपर्क में आने के बाद मवाद निकलता है, ठीक है। ठंडे के संपर्क में जाने से मवाद बढ़ जाता है निकलना गले में, और या ठंडे के संपर्क में आने के बाद मवाद निकलता है। हीपर सल्फ बहुत ही इफेक्टिव दवा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, sorethroat होता है और आपको कई बार आपको बलगम में आप जो थूक रहे हैं उसमें आपको ब्लड दिखता है, ब्लड के क्लॉट दिखते हैं या ब्लड के कण दिखते हैं, गले में रेडनेस होती है, ठीक है, ब्लड के टुकड़े मिलते हैं आपको बलगम में, ठीक है। जब भी आप बलगम करते हैं या जब चेक करते हैं तो आपको लग रहा है कि ब्लड वहाँ निकल रहा है वहाँ के आपके गले से, तो लैकेसिस नाम की बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा आप ले सकते हैं। इसके बाद बोनस दो इम्पॉर्टेंट दवा है जिसको आप उपयोग करें। पहली है कैलेंडुला मदर टिंचर, जो गेंदे के फूल से बनने वाली दवा है, प्लांट बेस्ड दवा है, कोई भी इसको उपयोग कर सकता है। जब आपको गले में खराश रहती है, इरिटेशन रहता है, दवा नहीं खाना चाहते हैं तो रोज़ाना आप आधा गिलास पानी लेके या एक गिलास पानी में दस बूंद कैलेंडुला मदर टिंचर का डाल के गार्गल कर सकते हैं लगातार। कोई दवा नहीं खाना चाहते हैं, नहीं इच्छा नहीं दवा खाने की, सिर्फ आप गार्गल करके वहाँ की मेम्ब्रेन को, वहाँ के इन्फेक्शन को, सोरनेस को, दर्द को, इरिटेशन को, खराश को ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, कैलेंडुला बहुत ही इफेक्टिव दवा है। एंड इसके अलावा लास्ट एक और दवा है फाइटोलक्का डी, इसका भी मदर टिंचर आप ले सकते हैं, ये भी बहुत अधिक फ़ायदेमंद होती है। कैलेंडुला से ठीक नहीं हो रहा है, कैलेंडुला आपने ले लिया और ठीक नहीं हो रहा, मतलब कम से कम आप पंद्रह दिन यूज़ करेंगे गार्गल, उसके बाद नहीं हो रहा तो आप फाइटोलक्का डी डी की और फाइटोलक्का डी डी मतलब फाइटोलक्का बी भी आता है, बी मतलब बॉल वाला, ठीक है, या भावेश वाला बी वाला, और डी जो है वो डी आपको लेना है, बी नहीं लेना है, डी लीजिए फाइटोलक्का डी मदर टिंचर, इसका गार्गल आप करें तो इससे भी आपको बहुत अधिक लाभ मिल सकता है। तो इस प्रकार की दवाएं आप उपयोग कर सकते हैं। homeopathic दवाएं बहुत अधिक लाभदायक होती हैं। ठीक है, बड़ी बड़ी दवा ना लेकर इन छोटी दवाओं का उपयोग करके अपनी समस्या को आप ठीक कर सकते हैं। जर्मन homeopathy दवा लें और जब भी दवा लें पहले डॉक्टर से मिलें, कंसल्ट करें और उसके बाद दवा लें। यदि आप मेरे से कंसल्ट करना चाहते हैं तो तीन से पाँच के बीच में व्हाट्सएप पे आप मुझे अपॉइंटमेंट लेके बात कर सकते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम फ़ोन लगा रहे हैं, बात नहीं हो पाती, तो मैं आपको बता दूं उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं, क्योंकि इतने लोग फ़ोन करते हैं तीन से पाँच में हर किसी से बात करना बड़ा मुश्किल होता है। जो लोग अपॉइंटमेंट ले लेते हैं, टाइम दिया जाता है और उस टाइम में उनकी बात हो जाती है। नमस्कार।